पुराने से पुरानी जाईयों को आप ठीक करना चाहते हैं आपने सब कुछ ट्राई कर लिया लेकिन आपको कोई फाइदा नहीं मिला है एक बार आप इस रेमेडी को ट्राई करिए 100% गारंटी है 15 दिन में आपको बहुत ही जादा फाइदा मिलने वाला है चलिए देखते कर जाईफल को लेकर उसको कूट कर पीस कर उसका पावडर बना सकती है ठीक है उसके बाद यहां पर दो चमच जाईफल में मैंने दो चमच कच्चा दूद मिलाया है इन दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेना है इसके अंदर में डालूँगी एलोविरा जेल आप किसी भी ब्र जरूर यूज करके देखिए आपको बहुत ही जल्द फायदा मिलने वाला है लाइफ रिजल्ट आपको दिखाने वाले हो इस वीडियो में लगा कर आपको बताने वाली हूँ तो यह देखिए मैं यहां तीन चीजे लिये सिर्फ यहां पर मैंने लिया है दो चमच पावड अपने फेस को अच्छे से क्लीन कर लिया है क्लीन करने के बाद ही हमें इस फेस पेक को अपने चेरे पर लगाना है ताकि अच्छे से वर्प करें ठीक है तो फेस दोना बहुत जादा जरूरी है तो देखिए फेस मेरा पिल्कुल क्लीन हो चुका है अब हमें यहां पर लग तो यह सभी प्रकार की एज पर सूट करेगा यह फेर सोस आप किसी भी एज के हो इसको आराम से लगा सकते हैं लगाने के बाद कम से कम आपको इस फेस पेक को 30 से 45 मिनिट तक रखना ही रखना है ठीकि आपको कम से कम एक घंटे के आसपास आप इसको लगा का चोड़ दीजे 45 मिन्ट मैंने इसको लगा कर रखा यह सूख गया उसके बाद मैंने इसको गीला किया हलके हातों से और इस तरीके से स्क्रबिंग करनी है ताकि इसके जो भी गुणे वो हमारी स्कीन के अंदर जाए आपके जाया दाग पिंपल के निशाने वो ठीक हो जाए और यह देखे म कि मैंने कुछ भी यूज नहीं किया है सिंपल पानी से मैंने मूध होया है और आप यह देख सकते हैं तो वीडियो ची लगे तो वीडियो को लाइक शेर चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले इस टाइप की वीडियो जदेखने के लिए चैनल सब्सक्राइब कि कि वीडियो सब्सक्थराइब कर देखने के शुरूं के वीडियो चैनल सब्सक्राइब कर देघक शे